मूवीज़ की शूटिंग हुई है। जैसे यहाँ पर मेरे पीछे ये गांव का सीन देख सकते हो, तो यहाँ पर रज़िया सुल्तान, फिर दबंग 2 का भी यही सॉन्ग हुआ था शूट। इतनी देर से आपको जो घर घर बता रहा था, जो विलेज का घर हो सकता है, वो अंदर आकर देखा तो क्या है, यहाँ पर जेल बनाई गई है guys. Hello ladies and gentleman, this is Daniel and you are watching Jenil's unique vlog. Okay so guys, अभी हम लोग जा रहे हैं kamal amrohi studio में, जो कि मैं वहां पर जाता हूं और आपको पूरा एक टूर देता हूं कैसा है स्टूडियो। वैसे तो मुंबई में मतलब बहुत सारे ऐसे स्टूडियोज़ है जहां पर मूवीज़ की, Serials की और बहुत कुछ शूट होता है वहां पर। सो वैसा ही एक है kamal amrohi studio गाइस। वो स्टूडियो भी कोई फिल्म सिटी से कम नहीं है, तो मैं आपको वहाँ पर लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ अंदर क्या क्या है, कौन सी कौन सी शूटिंग लोकेशन है, कैसा है गाइज, तो मैं सब कुछ आपको दिखाता हूँ। सो गाइज चलो चलते हैं, देखते हैं। So guys keep watching the full video and let's move on to the vlog. अभी हम लोग kamal amrohi studio के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर यही पीछे ही गेट है, वो आप देख सकते हो, यहाँ पर ही पीछे है गेट। और यहाँ पर आगे आते ही ये देख सकते हो कितने बड़े बड़े ग्राउंड्स हैं यहाँ पर, मतलब पूरे ग्रीनरी है।
और आपने Tarzan the wonder car movie भी देखी होगी और ये साइड में स्क्रीनशॉट देख सकते हो। जो ये वाला सीन था ना ये मूवी का, वो ये ग्राउंड में ही, पीछे वाले ग्राउंड में ही शूट किया गया था। मतलब जो कार लेने आता है राज वो कबाड़ी वाले के पास, तो वो कबाड़ी का सीन यहाँ पर ही बनाया गया था।
और ये साइड भी कुछ माउंटेन जैसा है गाइज, पूरा ग्रीन ग्रीन है, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है गाइज ये स्टूडियो के अंदर। अभी मैं आपको अंदर भी लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ कौन से कौन से लोकेशन है अंदर, कौन से कौन से मूवीज़ की शूट हुई है, और ये स्टूडियो के बारे में भी बताता हूँ आपको। ये स्टूडियो की स्टोरी भी ऐसी है कि जो मीना कुमारी जी थी, उन्होंने ये स्टूडियो ख़रीदा था, फिर उनकी शादी हुई थी कमल अमरोही साहब से, फिर जो कि मीना कुमारी की डेथ हो गई, फिर उसके बाद से ये स्टूडियो का नाम पड़ गया kamal amrohi studio, और इसे कमलिस्तान स्टूडियो भी कहा जाता है गाइस। यहाँ पर बहुत सारे मूवीज़ की शूटिंग हुई है। जैसे यहाँ पर मेरे पीछे ये गाँव का सीन देख सकते हो, मतलब ये गाँव टाइप बनाया गया है, तो यहाँ पर गांव का टाइप में रज़िया सुल्तान, फिर दबंग 2 का भी यही सॉन्ग हुआ था शूट, जो कि वो तेरे नैना सॉन्ग है, वो भी यहाँ पर ही शूट हुआ था गाइस। अगर आपको मालूम हो, अगर आप बॉलीवुड में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हो तो आपको मालूम ही होगा कि यहाँ पर जो लॉकडाउन के टाइम पे अक्षय कुमार सर की जो एड फिल्म शूट कर रहे थे, हमने देखा था मास्क वास्क लगा के लॉकडाउन के टाइम भी वो शूटिंग कर रहे थे। तो गाइस वो कमलिस्तान स्टूडियो में ही शूट कर रहे थे यहीं पर। कुछ बाहर से तो हॉस्पिटल जैसा लिखा है इसके अंदर, लेकिन अंदर तो कुछ अलग ही दिख रहा है। अंदर मैं आपको लेकर चलता हूँ और देखता हूँ, मैं खुद जाके चेक करता हूँ, क्योंकि ये पहाड़ी के ऊपर है। हॉस्पिटल के नाम पे अंदर तो आया, लेकिन यहाँ पर कुछ हॉस्पिटल जैसा नहीं है गाइस। यहाँ पर तो कुछ मतलब बहुत ज़्यादा बड़ा गार्डन जैसा है यहाँ पर गाइस शूटिंग के लिए, मतलब बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है। ये कुछ तो मतलब बहुत बड़े गार्डन जैसा है। लगता है यहाँ पर ये लोग ने वो वेल बनाया होगा गाइस, मुझे कुछ आइडिया नहीं है इसके बारे में, लेकिन हॉस्पिटल के नाम पर हम अंदर आए, वो देख सकते हो हॉस्पिटल का बोर्ड।
और उसके अंदर मैं यहाँ से चल के आया तो मुझे मालूम पड़ा यहाँ पर कोई हॉस्पिटल नहीं है गाइज, ऐसा कुछ बहुत बड़ा यहाँ पर गार्डन जैसा ही। तो अभी मुझे मालूम पड़ा कि जो ओल्ड वाली फिल्म थी राजा बाबू, उसका भी यहाँ पर ही सेट लगा था गाइज, वो भी यही स्टूडियो में शूट हुई थी। वीडियो पसंद आ रहा है ना तो लाइक तो ज़रूर कर ही देना और सब्सक्राइब भी कर ही देना चैनल को, क्योंकि बहुत सारे अमेजिंग इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट्स वाले vlog आ ही रहे चैनल पर। ये देख सकते हो, मतलब यहाँ पर ही मैं अभी वो हॉस्पिटल के नाम पर अंदर गया था और इसके सामने यहाँ पर है जो ट्रेन का मैंने वीडियो बनाया था वो भी गाइज यहीं पर है। देख ही सकते हो मतलब कितना ब्यूटीफुल लोकेशन है। मतलब ये जो गांव का एरिया है ना वो यहाँ पर अगर शूट करना है ना तो वो बेस्ट लोकेशन है गाइज। ऐसे यहाँ पर फेक बंगलोज टाइप बनाए गए, बंगलो नहीं बोल सकते कि विलेज एरिया में घर होते हैं वैसे सब कुछ यहाँ पर बनाए गए, देख सकते हो आप। यहाँ पर ये घर है जो मतलब ये घर है ना, मतलब ये लोग ऐसे डिज़ाइन भी कर लेते हैं उनके हिसाब जैसे उन लोग को चाहिए रहता है वैसे कलर चेंज भी कर लेंगे ना। अगर एक मूवी में दूसरा यूज़ किया कलर तो दूसरे मूवी में दूसरा यूज़ कर लेंगे, कुछ मालूम नहीं पड़ता है इस मूवीज़ में, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लोज शॉट्स लिए जाते हैं एक्टर्स के, तो पीछे का बैकग्राउंड ज़्यादा कुछ दिखता नहीं है। मैं यहाँ पर अभी आपको ये घर के अंदर दिखाता हूँ। ओह my God guys, ये घर नहीं है एक्चुअली। मैं इतनी देर से आपको जो घर घर बता रहा था, जो विलेज का घर हो सकता है, वो अंदर आकर देखा तो क्या है, यहाँ पर जेल बनाई गई है गाइस। मतलब जो शूटिंग के लिए यूज़ की जाती है वो जेल है यहाँ पर, आप देख सकते हो। नज़दीक से दिखाता हूँ मैं आपको। मालूम नहीं था गाइस ये इसके अंदर जेल हो सकती है। मैंने कहीं पे आर्टिकल्स में, वीडियोस में कहीं नहीं देखा था कि kamal amrohi studio के अंदर जेल है गाइस। तो मतलब ये बाहर की तरफ भी आ गए, ऊपर से रूफ देख सकते हो, मतलब यहाँ पर पूरा ऐसा ही लग रहा है पुलिस स्टेशन या जेल का सीन ही बनाया गया है गाइस।
की तरफ आते ही ये स्टूडियो के अंदर ये एक नकली रेलवे स्टेशन का सेट भी लगाया गया है, जिसके बारे में मैंने पहले से एक वीडियो बना के रखा है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर सकते हो। और ये वाला जो यहाँ पर अक्षय कुमार का शूट हुआ था, एक एड फिल्म शूट हुई थी कोरोना की, तो उसका भी मैंने अलग से vlog बनाया है, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाकर चेक कर सकते हो गाइज।
ओके सो गाइज, मैंने आपको पूरे स्टूडियो का टूर दे दिया, कैसा है ये स्टूडियो, सब कुछ, बहुत सारी लोकेशंस भी दिखाई, कौन से कौन से मूवीज़ की शूट होती है, ये सब कुछ आपको मैंने बताया। और मैं अभी बाहर की तरफ ही जा रहा हूँ, तो बाहर की तरफ जाते हुए मुझे ये दिखा गाइस, ये वाला एक बंगलो दिख गया मुझे, और बंगलो बहुत खंडर जैसा पड़ा है। तो मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ, आपको कुछ समझ में आ रहा है ये बंगलो को देखकर कौन से मूवी या शूट में कोई तो बंगलो यूज़ किया गया है, तो मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना नज़दीक से ये बंगलो सच में रियल है या सभी सेट की तरह फेक ही है गाइज। हाँ ये देख सकते हो, रास्ता भी नहीं है गाइज यहाँ पर जाने के लिए। ये डोर है गाइज, ये तो मतलब फाइबर मटेरियल का ही है। ये दीवार है, ये दीवार भी नहीं है गाइज रियली में, ये भी वैसे ही गाइज फाइबर मटेरियल का पूरा बंगलो बना है। लोग की विंडोज़ खुली है, मैं अंदर से थोड़ा लुक देता हूँ आपको कुछ। ये देख सकते हो गाइज, कुछ ये बंगलो के अंदर का सीन है।
बंगलों के अंदर तो कुछ नहीं था, पूरा मतलब खाली खाली फ्लोर पड़ा हुआ था। मतलब इन लोग को अगर शूट के लिए यूज़ करना हो तो पूरा सब पेंटिंग कर देंगे, वो सब कुछ मतलब सजा देंगे इसको पूरा। स्टूडियो को एक्सप्लोर करके मैं वापस आ चुका हूँ घर पर। मतलब बहुत ही मज़ा आया वो स्टूडियो में जाकर। वो स्टूडियो एक्चुअली में है जोगेश्वरी साइड में। तो एक्चुअली लॉकडाउन था ना, तो सब शूटिंग्स तो वैसे बंद ही थी वहाँ पर। मतलब मुझे बहुत अच्छा चांस मिल गया वहाँ पर जाकर vlog बनाने का। मैंने आपको दिखाया कि कितने सारे अलग अलग शूटिंग लोकेशंस थी, मतलब बहुत बड़े बड़े ग्राउंड्स थे, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी भी थी वहाँ पर, मतलब अनलिमिटेड शूटिंग हुई है। मैंने फेक रेलवे स्टेशन का भी vlog बनाया है वो स्टूडियो के अंदर ही। आज तो मैंने पर्टिकुलरली उसको एक्सप्लोर नहीं किया क्योंकि वो उसका मैंने अलग से vlog बनाया है, तो वो vlog आप जाकर देख सकते हो मेरे चैनल पर। सब्सक्राइब तो कर ही देना क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग कॉन्टेंट्स आपके लिए लाता रहूंगा और ला ही रहा हूँ। वैसे तो आप क्या क्या देखना चाहते हो मुझे नीचे कॉमेंट्स में जरूर बताना। तो गाइस आपके अगर कुछ भी क्वेश्चंस हो तो आप मुझे Instagram पर जरूर फॉलो कर सकते हो और वहां पर DM कर सकते हो और फिर कॉमेंट्स में भी पूछ ही सकते हो क्वेश्चंस। गाइस मैं वैसे सबका रिप्लाई देता ही हूँ। गाइस ये वाला vlog तो यहीं पे एंड करते हो। I hope आपको ये वाला vlog अच्छा लगा होगा। So guys thank you very much for watching this video. Please spread love and happiness, do whatever you want to do but don't do the wrong thing. See you in the next video very soon. Till the time, goodbye.